दोस्तों, आप लोगों का हमारे YouTube channel climax academy में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको अर्थमेटिक का बहुत ही important topic speed distance and time का पार्ट फोर्थ, पार्ट फिफ्थ लेकर आए हुए हैं। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें और अच्छे से नोट्स बनाएं और अच्छे से पढ़िए। चलिए, आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं सापेक्ष चाल पर आधारित प्रश्न। तो सब लोग हेडिंग बना लेंगे, सापेक्ष चाल पर आधारित प्रश्न। मगर सापेक्ष चाल को पढ़ने से पहले आपको कुछ चीज़ें जानना होता है। देखिए बच्चों, सापेक्ष चाल जो है दो प्रकार का होता है। सापेक्ष चाल दो प्रकार का होता है। एक होता है विपरीत दिशा पर आधारित प्रश्न, एक होता है आपका विपरीत दिशा पर आधारित प्रश्न, और एक होता है एक होता है समान दिशा पर आधारित प्रश्न। एक होता है विपरीत दिशा पर और एक होता है समान दिशा पर। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं, फिर आपको हम सवाल बताएंगे। तो देखिए, विपरीत दिशाओं में होता क्या है हम आपको बताएं। जैसे दो ट्रेनें या दो आदमी जब एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में आते हैं, मतलब ऐसा आप समझ सकते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से, इस प्रकार से। देखिए, ये दो ट्रेनें हैं, मान लीजिए कि आपकी दो ट्रेनें हैं जो एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में आएंगी। विपरीत दिशाओं का मतलब बच्चों क्या होगा कि ये ट्रेन यहाँ को जाएगी और ये ट्रेन यहाँ को आएगी। एक दूसरे की जब विपरीत दिशाओं में जाएंगी तो क्या होगा। और समान दिशा का थोड़ा सा कंसेप्ट बता देते हैं। जब दो ट्रेनें एक समान दिशा में जाएंगी, ये मान लो ट्रेन है जिसमें आप बैठ जाओगे, और ये जब दो ट्रेनें एक ही दिशा की ओर जाएंगी तो क्या होगा, इसके बारे में आपको हम थोड़ा सा बता देते हैं। जैसे यहाँ को जाएगी और ये भी यहाँ को जाएगी। देखिए, इस ट्रेन की चाल मान लिया हमने we one kilometre पर घंटा, इस ट्रेन की चाल मान लिया we two kilometre पर घंटा। अब देखिए बच्चों, क्या आपका कंसेप्ट होने वाला है ये आपको हम बताएंगे। जैसे दो ट्रेनें जब एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में आए तो चलिए एक फार्मूला आपने पढ़ा, v बराबर d अपॉन टी। क्या होता है फार्मूला? V बराबर d upon T. और यहाँ भी देखिए हमने इसकी चाल मान लिया we one kilometre पर घंटा, इसकी चाल मान लिया we two kilometre पर घंटा। तो यहाँ फार्मूला बना लें we up, we बराबर d upon T, speed बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो हम आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहेंगे, जब दो ट्रेनें एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में जाएंगी तो जल्दी पार करेंगी कि एक ही दिशा में जाएंगी तो जल्दी पार करेंगी? तो बच्चों आपको पता है कि जब दो ट्रेनें ऐसे एक दूसरे के विपरीत दिशाओं में आएं तो एक दूसरे को जल्दी पार करेंगी। इसका मतलब फिजिक्स की भाषा में ये हुआ कि समय क्या लगेगा, जब विपरीत दिशाओं में होंगे तो पार करने में समय लगेगा कम, और जब समय कम लगेगा तो स्पीड क्या हो जाएगी, स्पीड हो जाएगी ज़्यादा, क्योंकि स्पीड और टाइम एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर टाइम का मान कम है तो स्पीड का मान ज़्यादा होगा, और बच्चों स्पीड का मान ज़्यादा कम होगा जब दोनों की चालों को हम जोड़ देंगे तो स्पीड का मान क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से बता सकते हैं, इस ट्रेन की चाल है 90 किलोमीटर पर घंटा और इस ट्रेन की चाल है 60 किलोमीटर पर घंटा। तो देखिए बच्चों यहाँ से क्या होगा कि चाल कब ज़्यादा आएगी, जब जोड़ेंगे कि घटाएंगे, तो जब जोड़ देंगे तो दोनों की चाल हो जाएगी ज़्यादा, अर्थात 90 और 60 150 किलोमीटर पर घंटा। तो आपको क्या करना है, कंसेप्ट ये बताना, बताना चाहते हैं हम कि जब विपरीत दिशाओं में आएगी दो ट्रेनें तो दोनों की चालों को क्या करेंगे हम, जोड़ देंगे। जब विपरीत दिशाओं में आएगी दोनों की चालों को जोड़ देंगे, और जब समान दिशा की ओर जाएंगी तो दोनों की चालों को क्या करेंगे हम, घटा देंगे। तो बच्चों यहाँ से देखना है कि जब यहाँ समय कब लगेगा, जब दोनों ट्रेन जाएंगी एक ही दिशा में तो समय लगेगा ज़्यादा, और जब समय लगेगा ज़्यादा तो चाल का मान क्या होगा, कम होगा, क्योंकि चाल और समय एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो बच्चों यहाँ से आपको देखो हम बताना चाहेंगे कि जब एक ही दिशा में जाएगी दोनों की चालों को क्या करेंगे हम, माइनस कर देंगे। कि जब दो ट्रेनें एक ही दिशा में जाएगी दोनों की चालों को माइनस कर देंगे, और विपरीत दिशाओं में आएगी दोनों की चालों को क्या करेंगे हम, जोड़ देंगे। तो चलिए, तो इस प्रकार आपको दो प्रकार के क्वेश्चन पढ़ना है। तो पहले आप पढ़ेंगे विपरीत दिशाओं पर आधारित प्रश्न, फिर उसके बाद पढ़ेंगे समान दिशाओं पर आधारित प्रश्न। तो चलिए हेडिंग बना लेंगे सब लोग, विपरीत दिशाओं पर आधारित प्रश्न। सापेक्ष चाल हेडिंग पहले बना ली थी ना, उसमें भी दो प्रकार के क्वेश्चन पढ़ेंगे, विपरीत दिशाओं पर आधारित प्रश्न और समान दिशा पर आधारित प्रश्न। तो सब लोगों को हेडिंग बना लेना है। विपरीत दिशाओं पर आधारित प्रश्न में आपको टाइप फर्स्ट में पहला क्वेश्चन देखो बच्चों बताते हैं क्या क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। दो मित्रों का घर एक दूसरे से 60 किलोमीटर दूर है। दोनों मित्र एक दूसरे से मिलने 5 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर रवाना हुए। तो बताइए दोनों मित्र एक दूसरे से मिलने कितने समय बाद मिलेंगे? दोनों मित्र एक दूसरे से कितने समय बाद मिलेंगे तथा हम पहले मित्र के घर से कितनी दूरी पर मिलेंगे? अब देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको बताते हैं। दो मित्रों का घर, तो बच्चों यहाँ से ध्यान से देखना कि दो मित्र हैं जिनका घर एक दूसरे से 60 किलोमीटर दूर है। कितना दूर है? 60 किलोमीटर दूर है। तो यहाँ से देखेंगे दूरी कितनी है, 60 किलोमीटर की दूरी है। देखिए एक मित्र चलता है यहाँ से 5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और दूसरा मित्र चलता है आपका दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। तो क्वेश्चन में क्या कहा है कि दोनों मित्र एक दूसरे से कितने समय बाद मिलेंगे। तो देखिए बच्चों, एक यहाँ को चलता है और एक यहाँ को चलता है, एक दूसरे की विपरीत दिशाओं की ओर आते हैं। और हमने आपको फार्मूले में बताया है कि जब एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में आए तो चाल को क्या करेंगे बच्चों, हमने आपको बताया है कि दोनों की चालों को आपको क्या करना है, जोड़ देना है। तो चाल दस और पाँच कितना हो जाएगा, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए हमने आपको फार्मूला पढ़ाया है, v बराबर क्या होता है, d अपॉन टी होता है। फार्मूला होता है v बराबर d अपॉन टी होता है। अब देखिए जब एक दूसरे की ओर चलेंगी तो दोनों की चालों को जोड़ देंगे, तो चाल आपकी आ चुकी है पंद्रह किलोमीटर पर घंटा। दूरी आपको दी गई थी कितनी, साठ किलोमीटर, और टाइम आपको निकालना था तो टाइम बराबर निकल आएगा बच्चों साठ बटे पंद्रह। साठ बटे पंद्रह का मतलब हो जाएगा चार घंटे, यानी पंद्रह चौको साठ कितने घंटे, चार घंटे। यानी दोनों मित्र एक दूसरे से चार घंटे बाद मिलेंगे। चार घंटे बाद मिलने का मतलब ये होता है कि पहला मित्र भी चार घंटे चलेगा और दूसरा मित्र भी चार घंटे चलेगा। तो देखिए बच्चों, क्योंकि एक ही समय चलते हैं तभी आपकी रिलेटिव स्पीड लगती है। अब आपका क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन पूछा है कि पहले मित्र के घर से कितनी दूरी पर मिलेंगे, तो हमने आपको बताया है कि दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय। अब देखो पहले मित्र के यहाँ से पूछ रहा है तो पहले मित्र की चाल कितनी है, पहले मित्र की चाल है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा और चार घंटे बाद मिले हैं, इसका मतलब पहला मित्र चार घंटे चला हुआ है, तो ये हो जाएगा दूरी कितनी हो जाएगी, पाँचों को बीस किलोमीटर। दूरी कितनी हो जाएगी, बीस किलोमीटर, यानी पहले मित्र के घर से मिलन स्थल की दूरी हो जाएगी बीस किलोमीटर। अगर देखो दूसरे मित्र के घर से पूछता तो दूसरे मित्र की दूरी चाल है दस किलोमीटर पर घंटा और चार घंटे मिलते हैं तो दस चौको चालीस, यानी पहले मित्र के घर से बीस किलोमीटर की दूरी पर मिलेंगे और दूसरे मित्र के घर से चालीस किलोमीटर की दूरी पर मिलेंगे। इस प्रकार आपका ये रिलेटिव स्पीड का सवाल बनता है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन हमारा समझ में आ गया होगा। अब चलिए ऐसे ही क्वेश्चन आपको और बताते चलते हैं, तो आप लोग अच्छे से बढ़िया से नोट्स में कॉपी करते चलिएगा और बढ़िया से क्वेश्चन को समझते चलेंगे। चलिए आगे देखेंगे।
आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो मित्रों का घर एक दूसरे से 200 किलोमीटर दूर है। दोनों मित्र एक दूसरे से मिलने 25 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर रवाना हुए। तो बताइए दोनों मित्र एक दूसरे से कितने समय के बाद मिलेंगे, कितने समय के बाद मिलेंगे। तो चलिए बच्चों अब देखिए वही क्वेश्चन है, दो मित्रों का घर एक दूसरे से 200 किलोमीटर की दूरी पर है। तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे कि दो मित्रों के बीच के घर की दूरी कितनी है, 200 किलोमीटर दूर। दोनों मित्र एक दूसरे चलते हैं, एक चलता है 25 किलोमीटर पर घंटे की चाल से और एक मित्र चलता है 15 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। अब देखो एक दूसरे की ओर चलते हैं, इसका मतलब ये यहाँ को चलेगा और ये यहाँ को चलेगा। अब जब दो मित्र एक दूसरे की ओर चलते हैं तो हम बताएं दोनों की चालों को क्या किया जाता है, जोड़ दिया जाता है। ये हो जाएगा 25 किलोमीटर पर घंटा और ये हो जाएगा 15 किलोमीटर पर घंटा। दोनों की चालों को जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा 40 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखो आपने फार्मूला पढ़ा है, स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो देखिए बच्चों आपको टाइम निकालना है तो टाइम इज इक्वल टू हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो ध्यान से देखिए डिस्टेंस कितनी है दोनों मित्रों के घर के बीच की, 200 किलोमीटर, और चालों को हमने क्या किया है, जोड़ दिया है। 25 और 15 कितना हो जाएगा, 40। तो 40 का भाग देंगे तो ये कै बार में कट जाएगा, 5 बार में। इसका मतलब कि दोनों मित्र एक दूसरे से मिलने अगर जाते हैं तो कितने घंटे के बाद मिलेंगे, 5 घंटे के बाद मिलेंगे। अर्थात पहला मित्र भी 5 घंटे चलेगा और दूसरा मित्र भी 5 घंटे चलेगा। अगर पहले मित्र के घर से मिलन स्थल की दूरी पूछते तो 25 पंचे 125, यानी पहले मित्र के घर से 125 किलोमीटर की दूरी पर मिलेंगे। और दूसरे मित्र के घर से मिलन स्थल की दूरी पूछे तो दूसरे मित्र का चाल है 15 किलोमीटर पर घंटा और ये भी 5 घंटे चलता है तो 5 घंटे में चलेगा 75 किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे। अब चलिए ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। अब इसी प्रकार के बच्चों आपको अभी आप अच्छे अच्छे क्वेश्चन बताते हैं तो आप लोग जो है अच्छे से पढ़ते रहिए और इन क्वेश्चनों को नोट करते चलिएगा। अब चलिए ध्यान से देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन इसी टाइप में सब लोग समझेंगे। देखिए क्या कह रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे।
क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे। दो स्थान P और Q एक दूसरे से एक सौ बासठ किलोमीटर की दूरी पर है। एक गाड़ी P से Q के लिए, Q के लिए प्रस्थान करती है और उसी समय एक अन्य गाड़ी Q से P के लिए प्रस्थान करती है। छः घंटे के अंत में दोनों गाड़ियां मिलती हैं। यदि पहली गाड़ी अन्य गाड़ी से आठ किलोमीटर प्रति घंटा तेज चलती है तो Q से चलने वाली गाड़ी की गति किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करें। अब देखिए बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है ये। चलिए बच्चों समझाते हैं, बहुत ही दमदार क्वेश्चन है। दो मित्रों का घर एक दूसरे से एक सौ बासठ किलोमीटर की दूरी पर है। तो यहाँ से देखो दोनों मित्रों के घर के बीच की दूरी कितनी हो गई, एक सौ बासठ किलोमीटर। एक गाड़ी P से Q के लिए चलती है, ये हो जाएगा स्थान P और ये हो जाएगा Q। अब देखो एक चलती है P से Q की ओर चलती है और उसी समय एक अन्य गाड़ी Q से P के लिए चलती है। छः घंटे बाद मिलती है। मतलब, मतलब इसका, इसका मतलब ये हुआ कि मिलने का समय छः घंटे है। यदि पहली गाड़ी अन्य गाड़ी से आठ किलोमीटर पर घंटा तेज चलती है, इसका मतलब जो गाड़ी ये चलती है जिस चाल से, उससे आठ किलोमीटर पर घंटा तेज चलती है। तो हमने मान लिया कि Q से चलने वाली गाड़ी की चाल है x kilometre प्रति घंटा। तो बताओ P से चलने वाली गाड़ी की चाल क्या होगी, आठ किलोमीटर पर घंटा तेज चलती है, तो x plus का आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखना बच्चों, क्योंकि इसकी तुलना में ये आठ किलोमीटर प्रति घंटा ज़्यादा जाती है। अब देखिए आपका फार्मूला होता है स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब देखो हमने आपको पहले भी पढ़ाया हुआ है, पहले के पार्ट में भी बताया है कि अगर दो व्यक्ति या दो चालें एक दूसरे के विपरीत हो, दोनों की चालों को जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा x plus आठ प्लस एक्स, और दूरी कितनी है आपकी एक सौ बासठ, और टाइम कितना लग रहा है छः घंटे। तो यहाँ ध्यान से देखेंगे तो जोड़ देंगे, ये आ जाएगा दो एक्स प्लस का आठ बराबर। देखो बच्चों ये कट रहा होगा, छः से काट दो, छः दूनी बारह, चार छः सात बयालीस, और यहाँ से देखो दो एक्स बराबर आठ वहाँ घटा दोगे, सत्ताईस में आठ घटाओगे उन्नीस आएगा, और उन्नीस का आधा होता है नौ सही एक बटा दो। एक्स का मान आ जाएगा नौ सही एक बटा दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि क्यू से चलने वाली गाड़ी की चाल बताओ। तो देखो बच्चों क्यू से चलने वाली गाड़ी की चाल है एक्स किलोमीटर पर घंटा, और आपका एक्स का मान आ गया है नौ सही एक बटे दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए अगर आ गया है तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखते हैं। आप लोगों को एक टाइप के अच्छे अच्छे क्वेश्चन बताएंगे, आप लोग नोट्स करते चलिएगा इनको और अच्छे से समझते चलिएगा।
देखो क्या कहा है, दो साइकिल सवार ए तथा बी 21 किलोमीटर प्रति घंटा और 24 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर चलना प्रारंभ करते हैं। वे एक घंटे और 12 मिनट के बाद एक दूसरे से मिलते हैं। जब उन्होंने चलना प्रारंभ किया था तब उनके बीच की दूरी क्या थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए बच्चों दूरी क्या थी, इस दूरी को हम बनाते हैं, ध्यान से देखेंगे। चलिए अब देखिए यहाँ से देखेंगे, ये देखो हमने मान लिया कि वो दूरी क्या थी बच्चों, दोनों के ए और बी एक दूसरे से चलते हैं, एक एक ही चाल है एक ए और बी, ये देखना ए एक ही चाल है इक्कीस किलोमीटर पर घंटा और एक की चाल है 24 किलोमीटर प्रति घंटा, एक दूसरे की ओर चलते हैं। तो देखो बच्चों आपको बता देते हैं कि दूरी, अगर आप इन दोनों के बीच की दूरी x मान लेते हैं तो ध्यान से देखिए चाल में क्या करोगे, चाल ध्यान से देखिएगा कि दोनों एक दूसरे के विपरीत चलती हैं, दोनों की चालों को जोड़ देंगे, इक्कीस धन चौबीस, तो देखो बच्चों यहाँ से कितना आ जाएगा, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। यानी जब एक दूसरे की ओर चलेंगे दोनों की चालों को जोड़ देंगे। और देखिए मिलने का समय बताया हुआ है कि एक घंटे बारह मिनट है, तो देखो बच्चों एक घंटे बारह मिनट है। तो देखो हमने आपको बताया हुआ है पहले भी कि अगर चाल किलोमीटर पर घंटे में है और दूरी किलोमीटर में निकालना है तो समय का मान हमेशा घंटे में होना चाहिए। तो देखो बच्चों ये घंटे और मिनट में है तो इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे, एक घंटा है तो इससे कुछ ना बोलेंगे, अगर मिनट में है तो साठ का भाग दे देंगे, तो ये आ जाएगा वन बारह पंचे साठ एक बटा पाँच, तो पाँच और एक छः बटा पाँच कितना आ जाएगा, छः बटा पाँच घंटे। कितना समय आ जाएगा आपका, छः बटे पाँच घंटे। अब देखिए आप लगा दीजिए फार्मूला v बराबर d अपॉन टी, क्या लगा देंगे, v बराबर d upon T, तो v का मान है आपका 45 किलोमीटर पर घंटा, डिस्टेंस आपको निकालना है, समय आपको दिया गया छः बटे पाँच, तो पाँच पहुंच जाएगा ऊपर, पाँच से पैंतालीस कट जाएगा नौ बार में और नौ का छः से गुणा हो जाएगा तो दूरी आपकी आ जाएगी चौवन किलोमीटर। यानी ए और बी के बीच की दूरी आपकी कितनी आ जाएगी, चौवन किलोमीटर दूरी आपकी आ जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन हमारा समझ में आ गया होगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब ध्यान से देखते हैं और क्वेश्चन हम आपको बताते हैं। आप लोगों को एक एक प्रकार के काफ़ी सारे क्वेश्चन बताते चलेंगे, तो आप लोग उनको बढ़िया से कॉपी कर लेना।
चलिए क्या कह रहा है, दो मित्र 48 किलोमीटर, दो मित्र 48 किलोमीटर दूर पर दो भिन्न शहरों से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं और एक दूसरे की ओर 5 किलोमीटर प्रति घंटा और 7 किलोमीटर प्रति घंटे गति से चलते हैं। वे कितने समय के बाद एक दूसरे से मिल जाएंगे? तो वैसा ही क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल वन लाइन क्वेश्चन है आपका, फिर भी हम आपको एक छोटा सा डायग्राम बना के बता दिया करेंगे। अब देखो इनके बीच की दूरी कितनी है, 48 किलोमीटर। दूरी कितनी है, 48 किलोमीटर। एक दूसरे की ओर चलते हैं, एक चलता है 5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और एक चलता है आपका 7 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। अब देखो चाल बराबर दूरी बटे समय। अब देखेंगे कि दो एक दूसरे की ओर चलते हैं, दोनों की चालों को हम जोड़ देंगे तो 5 और 7 कितना हो जाएगा, 12 किलोमीटर पर घंटा। और दूरी कितनी है, 48। टाइम निकालना है टी, 12 चौको 48, टाइम कितना आ जाएगा बच्चों, 4 घंटे। तो टाइम जो आपका आएगा वो आ जाएगा 4 घंटे आपका समय आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपका ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था और ये आपका क्वेश्चन समाप्त होता है। तो इस प्रकार आपको बच्चों क्या करना है, जब दो व्यक्ति एक ही समय पर एक दूसरे की ओर चलें तो आपको ये टाइप अब बन जाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि आपको विपरीत दिशाओं पर आधारित का ये दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, तो टाइप फर्स्ट हमारा खत्म होता है। आप लोगों को अच्छे से क्वेश्चन को बना लेना है। हमारी ऐसी उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से बना लोगे। अब चलिए, अगर बना लोगे तो अगला क्वेश्चन बना लेते हैं। अब देखिए बच्चों टाइप सेकंड क्या कहता है, ध्यान से देखिए। दो मित्रों का घर एक दूसरे से एक दूसरे से 140 किलोमीटर दूर है। पहला मित्र प्रातः 8 बजे 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से रवाना होता है तथा दूसरा मित्र 2 घंटे बाद 10 बजे अपने घर से 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से रवाना हुआ। तो बताइए दोनों मित्र एक दूसरे से कितने बजे मिलेंगे। अब देखिए बच्चों ये और ही अच्छा क्वेश्चन है। हमने कहा था कि रिलेटिव स्पीड हमारा तभी लगता है जब दोनों व्यक्तियों के चलने के समय क्या हो, समान हो, मगर इसमें चलने के समय समान नहीं है। एक मित्र चलता है 8 बजे और एक मित्र चलता है 10 बजे। जैसे बच्चों आजकल जो मुद्दा चलता है कि आरक्षण हटाओ, आरक्षण को ख़त्म करो क्योंकि यह देश के लिए खतरा है, तो हम भी इसका समर्थन करते हैं कि आरक्षण को ख़त्म किया जाए, परंतु आरक्षण तभी खत्म होना चाहिए जब प्रत्येक जाति का लेवल क्या हो जाए, समान हो जाए। अगर लेवल समान हो जाए तो आरक्षण खत्म हो जाना चाहिए। अगर लेवल समान नहीं है तो आरक्षण खत्म कभी नहीं होना चाहिए, क्योंकि समानता का अधिकार तभी होगा जब सम समान होंगे। अगर बच्चों सब समान नहीं होंगे तो आरक्षण खत्म करना बहुत गलत बात होगी, क्योंकि जो ऊंचाई में है वो ऊंचाई में पहुंच जाएगा और जो नीचे है वो और नीचे पहुंच जाएगा। इसीलिए हमारा क्या है, इसमें रिलेटिव स्पीड तभी लगता है जब दोनों के चलने के समय क्या हो, समान हो। अगर चलने के समय समान नहीं है तो आपका रिलेटिव स्पीड नहीं लगेगा। अब देखिए हम आपको बताते हैं, दोनों मित्रों का घर एक दूसरे से 140 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो ये देखेंगे कि दोनों मित्र हैं जिनके बीच की दूरी कितनी है, 140 किलोमीटर। अब ध्यान से देखिएगा, एक चलता है बच्चों 8 बजे, कै बजे? 8 बजे। एक मित्र चलता है 8 बजे और एक 2 घंटे बाद अर्थात कै बजे, 10 बजे चलता है। देखो एक मित्र चलता है आपका 10 किलोमीटर पर घंटे की चाल से कै बजे, 8 बजे, और एक मित्र चलता है 2 घंटे बाद दस के दस बजे 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। अब देखिएगा कि जब एक दूसरे की ओर चलते हैं बच्चों तो आपको पता है कि आपको क्या करना है। जब एक दूसरे की ओर चलेंगे तो हमने पहले भी आपको बताया है कि दोनों की चालों को जोड़ देना है। चाल तो जोड़ ही देना है, स्पीड बराबर डिस्टेंस, स्पीड क्या करेंगे, दोनों की स्पीड को आप ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने आपको याद कराया है और रटाया हुआ है कि जब दो व्यक्ति एक दूसरे की आए दोनों की चालों को जोड़ देना है। मगर देखो इसमें आरक्षण समाप्त करना है तो क्या करना पड़ेगा, ये 8 बजे चलता है, ये 10 बजे चलता है, तो ये 8 से हम यहाँ ले जाएंगे 10 बजे तक। कै बजे तक? 10 बजे तक। अब देखना बच्चों ये पहुंच जाएगा 10 बजे तक। अब देखो इसकी चाल कितनी थी, इसकी चाल थी द-, 10 किलोमीटर पर घंटा, तो 8 से 10 में कितना चल जाएगा, एक घंटे में 10 किलोमीटर, तो 2 घंटे में कितना, 20 किलोमीटर। और जब टोटल 140 है, ये 20 हो गया तो यहाँ कितना बचेगा, 120 किलोमीटर बचेगा। तो बच्चों अब असली लड़ाई कहाँ पर है, 120 किलोमीटर पर, क्योंकि ये 20 किलोमीटर तो पहले चल गया था यानी 10 बजे। अब दोनों की लड़ाई है 10 बजे, ये 10 बजे और ये 10 बजे, इनकी दूरी कितनी है 120, चाल वही रहेगी, बस ये आरक्षण हमने क्या किया, खत्म कर दिया। तो यहां से देखेंगे फार्मूला होता है आपका स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो ध्यान से देखेंगे स्पीड क्या होगी, दोनों की चालों को जोड़ देंगे, तो हो जाएगी तीस, और डिस्टेंस कितनी आ जाएगी? एक सौ बीस किलोमीटर। समय निकालना है तो तीन चौको बारह, समय आ जाएगा आपका चार घंटे। कितना आ जाएगा? चार घंटे। इसका मतलब दोनों मित्र एक दूसरे से चार घंटे बाद मिलेंगे। चार घंटे का मतलब बच्चों ये आठ तो हम भूल ही जाएंगे। कै बजे? दस बजे। अर्थात जब दस बजे चलेगा, दस बजे चलेगा और चार घंटे में पकड़ लेगा, तो दस और चार चौदह, यानी कितने बजे मिलेंगे? चौदह बजे। या बच्चों इसी को हम लोग जो है अपनी भाषा में कितने बजे कहेंगे, या इसी को हम कहेंगे दो बजे। कितने बजे? दो बजे। तो या तो आंसर आपका ऑप्शन में चौदह बजे होगा, या तो आपका ऑप्शन में कितना होगा? दो बजे होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन हमारा समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो आप लोग वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। ठीक है बच्चों, चलिए ध्यान से देखेंगे और अगला क्वेश्चन बनाते हैं। चलिए देखो क्या क्वेश्चन कह रहा है। दो मित्रों का घर एक दूसरे से 200 किलोमीटर दूर है। पहला मित्र प्रातः 9 बजे अपने घर से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। दूसरा मित्र अपने घर से प्रातः 11 बजे 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। तो बताइए दोनों मित्र एक दूसरे से कितने बजे मिलेंगे। अब ध्यान से देखेंगे कि दो मित्रों का घर एक दूसरे से 200 किलोमीटर दूर है। तो यहाँ ध्यान से देखिएगा कि दो मित्र हैं जिनके घर के बीच की दूरी कितनी है? 200 किलोमीटर। जिनके घर के बीच की दूरी है 200 किलोमीटर। और पहला मित्र चलता है 9 बजे। कै बजे चलता है? 9 बजे। और इसकी चाल है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। इसकी चाल है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। और दूसरा मित्र चलता है 11 बजे। कितने बजे? 11 बजे। और इसकी चाल है 10 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए एक दूसरे की ओर चलते हैं और जब बच्चों एक दूसरे की ओर चलेंगे तो आप क्या करोगे, दोनों की चालों को जोड़ दोगे। मगर आपको चीज़ याद रखना है कि ये 9 बजे चलता है, ये 11 बजे, तो रिलेटिव स्पीड नहीं लगेगा, पहले दोनों को समान करना पड़ेगा। तो ये 9 से 11 तक, यहाँ तक इसकी दूरी, ये देखो 11 बजे तक इसको हमने पहुंचा दिया। अब देखो बच्चों इसकी चाल है 30 किलोमीटर पर घंटा, इसका मतलब ये चलता है 30 किलोमीटर पर घंटे की चाल से, इसका मतलब ये हुआ एक घंटे में 30 किलोमीटर, तो 9 से 11 अर्थात 2 घंटे में चलेगा 60 किलोमीटर। दो घंटे में कितना चलेगा? 60 किलोमीटर। और जब 200 में 60 घटा दिया तो कितना बचेगा? 140 किलोमीटर। तो बस अब देखो यहाँ से फार्मूला बना देंगे, v बराबर d अपॉन टी। अब देखो दोनों की चालों को जोड़ देंगे तो 30 और 10 कितना? 40 किलोमीटर पर घंटा। दूरी कितनी हो जाएगी? दूरी है 140 और समय आपको निकालना है। तो देखो यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और सात बटे दो का मतलब होगा साढ़े तीन घंटे, यानी तीन सही एक बटे दो घंटे, यानी साढ़े तीन घंटे। तो अब बताओ बच्चों कितने बजे मिलेंगे? तो अब नौ तो आपको भूल जाना है, अब आपको समय कहाँ से काउंट करना है? ग्यारह से। तो ग्यारह बजे चले और साढ़े तीन घंटे में मिल गए, अर्थात ग्यारह तीन चौदह, साढ़े चौदह। साढ़े चौदह का मतलब होता है बच्चों कितना? दो बजकर तीस मिनट, यानी दोनों मित्र एक दूसरे से कितने बजे मिलेंगे? दो बजकर तीस मिनट पर एक दूसरे से मिलेंगे। तो आपका राइट आंसर आ जाएगा ढाई बजे। कितने बजे? ढाई बजे की दोनों मित्र एक दूसरे से कितने बजे मिल जाएंगे? ढाई बजे मिल जाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो आप इसको जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिए। चलिए अब इसके बाद बच्चों इसी टाइप में आपका भी और क्वेश्चन हम बनाते हैं। ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। गिरी एक बिंदु ए से सुबह छः बजे 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से निकलता है और गौतम बिंदु बी से सुबह सात बजे 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से निकलता है। वे दोनों एक दूसरे की ओर यात्रा कर रहे हैं। ए और बी के बीच की दूरी 100 किलोमीटर है। वो दोनों कितने बजे मिलेंगे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, UPSI 2017 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए ध्यान से देखेंगे, यहाँ से ध्यान से देखिएगा। चलो बच्चों यहाँ से देखेंगे ध्यान से कि दो स्थान है ए और बी। ये देखो दो स्थान है ए और बी। एक व्यक्ति है गिरी जो चलता है कै बजे? छः बजे चलता है। और किस चाल से चलता है? 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। ये गिरी है इसका नाम। ये चलता है सुबह छः बजे 20 किलोमीटर पर घंटा की चाल से। और वो देखो गौतम बिंदु बी से सात बजे निकलता है। कै बजे निकलता है? सुबह सात बजे निकलता है। और किस चाल से?
दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। ए और बी के बीच की दूरी है सौ किलोमीटर, ए और बी के बीच की दूरी है सौ किलोमीटर। तो बताओ कितने बजे मिलेंगे। अब देखो बच्चों, फिर से आपको क्वेश्चन बताना है कि जब चलने के समय समान नहीं है, ये चलता है छः बजे और ये चलता है सात बजे, तो छः से सात अर्थात एक घंटे, एक घंटे में कितना चल जाएगा, एक घंटे में चल जाएगा बीस किलोमीटर, यानी सात बजे तक यह व्यक्ति चल जाएगा बीस किलोमीटर। अब देखो ये सात ये सात, दूरी कितनी बची अस्सी किलोमीटर, दूरी कितनी बची अस्सी किलोमीटर। तो फिर से चाल बराबर दूरी बटे समय लगा देंगे, चाल बराबर दूरी बटे समय, और जब एक दूसरे की ओर चलेंगे दोनों की चालों को जोड़ देंगे तो ये बीस और दस कितना तीस किलोमीटर पर घंटा। दूरी कितनी हो जाएगी अस्सी, और टाइम निकालना है तो टाइम देखिए बच्चों, एक जीरो से एक जीरो कटा देंगे और यहाँ से टाइम इज इक्वल टू आ जाएगा एट अपॉन थ्री। अब थ्री से जब डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा तीन दूनी छः, दो सही दो बटे तीन घंटे, दो सही दो बटे तीन घंटे। अब इसको घंटे और मिनट में जब कन्वर्ट करेंगे तो ध्यान से देखिए, हम आपको कन्वर्जन सिखा देते हैं। दो घंटे इससे तो नहीं बोलेंगे, और जब ये देखो दो बटे तीन घंटे है ना, तो इस देखो दो सही दो बटे तीन को हम लिख सकते हैं, दो सही दो बटे तीन को लिख सकते हैं दो प्लस दो बटे तीन। इस घंटे को मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो साठ का गुणा करा देंगे तो ये आ जाएगा तीस दूनी साठ, तो बीस दूनी चालीस। इसका मतलब दोनों मित्र मिलेंगे कितने बजे, दो घंटे चालीस मिनट के बाद। कितने बजे मिलेंगे, दो बजकर दो घंटे चालीस मिनट के बाद। तो बच्चों देखो सात बजे चले थे, दो घंटे चालीस मिनट लगे हैं, इसका मतलब ये मित्र मिलेंगे सात और दो नौ चालीस, यानी नौ बजकर चालीस मिनट के नौ बजकर चालीस मिनट पर दोनों मित्र एक दूसरे से मिल जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन हमारा बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आप लोग बढ़िया से इन क्वेश्चनों को लगाइए और घर में अच्छे से पढ़िए। अगर आपको ये हमारा समझ में आ गया हो तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो ये आपकी एक हेडिंग ख़त्म हो गई बच्चों। हम आपको प्रैक्टिस सेट भेज देंगे, तो आप लोग जो है आप प्रैक्टिस सेट के लिए आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं और व्हाट्सअप नंबर से हमारी सारी जानकारी आप ले सकते हैं। इसका पीडीएफ भेज देंगे हम, तो आप लोग लगाइएगा। हमारा व्हाट्सअप नंबर है, चलिए बच्चों देख लेंगे, हमारा व्हाट्सअप नंबर आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, तो आप लोग अच्छे से देख लेना और क्वेश्चनों को आप हमसे पीडीएफ मंगवा के अच्छे से पढ़िएगा। तो ये आपका हो गया कौन सी दिशा पर आधारित प्रश्न, विपरीत दिशाओं पर आधारित प्रश्न।